नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए ब्लॉग पे। आज का हमारा रिव्यू रहेगा हिमालय का शिशु आनंद और चीकू का बेबी वेट वाइप्स। आज हम बताएँगे कि बच्चों के लिए कौन सा ज़्यादा बेहतर है। सबसे पहले हम बात करेंगे हिमालय का, क्योंकि इसका मार्केट कैप सबसे ज़्यादा है। हिमालय शिशु आनंद कुछ इस तरह की पैकिंग पे आता है और इसके जो शिशु आनंद वाला पैकेज है उसमें निन्यानवे रुपये में आपको 72 के तकरीबन वेट वाइप्स देखने को मिल जाती है, जिसकी कीमत है एक रुपये अठतीस पैसे एक वेट वाइप्स की। आज हम यही देखने वाले हैं कि कौन सा ज़्यादा वेट है और कौन सा ज़्यादा वेट नहीं है। आप देख सकते हैं जो हिमालय का वेट वाइप है उसमें लिखा है free from paraben soap and alcohol, जबकि चीकू वाला भी सेम इसी तरह का वेट वाइप्स है। ज़ीरो मंथ बेबी के लिए 72 usable wipes, zero percent phenophenon pre and टोराफिलॉन, डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड इन्होंने भी लिखा हुआ है। इनका एमआरपी है यहाँ पे। इनका भी निन्यानवे रुपये एक रुपये अठतीस पैसे के तकरीबन तकरीबन ये वेट वाइप्स पड़ता है। तो शुरू करते हैं हिमालय के शिशु आनंद से। हम इसको खोलेंगे। आपको बता दें कि इसमें भी एलोवेरा का ही इस्तेमाल किया गया है और वही इस्तेमाल इसमें भी किया गया है। निकालेंगे वेट वाइप्स को। जो शिशु आनंद का वेट वाइप है आप देख सकते हैं काफ़ी हम हाथ में इस्तेमाल करेंगे, काफ़ी ज़्यादा मुलायम सा है। मुलायम तो अच्छा है, लेकिन वेटनेस के हिसाब से देखें तो ये काफ़ी था थोड़ा सा रूखा रूखा सा है, इतना ज़्यादा सा ये वेट नहीं है, जो कि इस तरह का लेंथ वाइज भी ठीक है, लेकिन वेटनेस के मुकाबले में ये इतना ज़्यादा भी वेट नहीं है। अगर हम इसको निचोड़ के देखें तो एक भी बूंद इसमें नहीं निकल रही है। अब बात करते हैं हम चीकू के वेट वाइप्स की। इसमें कोई भी डाला या एक्स्ट्रा नहीं डाला गया है। ये चीकू का वेट वाइप है, काफ़ी ज़्यादा गीला आप देख सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इस वेटनेस के मुकाबले में तो चीकू का कोई मुकाबला नहीं है। जो हिमालय का बड़ा पैक आता है 217 वाला, उससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर। और वाइप्स की गंध, जो एलोवेरा का इसमें गंध है फ्लेवर्स की, वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर, यानी कि जो रूखा सूखा आप दो वीडियो पे देख सकते हैं। एक तरफ हमारे ये हिमालय का वेट वाइप है और ये दूसरी तरफ चीकू का वेट वाइप है। आप देख सकते हैं दोनों में एक काफ़ी ज़्यादा रफ सफ और एक काफ़ी ज़्यादा मुलायम सा। तो हमारे रिव्यूज़ में चीकू का जो वेट वाइप है, वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है छोटे बच्चों के लिए। और ये भी बेहतर है, लेकिन ये थोड़ा ड्राई सा है और इतना बेहतर quality में नहीं है, जबकि चीकू वाला काफ़ी बेहतरीन है और quality वाइज और प्रोडक्ट वाइज काफ़ी बेहतर है इसका वेट वाइप्स। देख सकते हैं इतना पहुँचने के बाद भी अभी तक भी इसकी जो वेटनेस है वो उसी तरह से बरकरार है। तो मेरे ख्याल से अगर बच्चों के लिए इस्तेमाल करें तो अपने नज़दीकी स्टोर पे चीकू के वेट वाइप्स को ज़रूर देखें। अगर नहीं मिलता तो हिमालय का पहले से ही हर जगह अवेलेबल रहता है। काफ़ी अच्छा स्ट्रेंथ भी है, स्ट्रेचनेस भी काफ़ी अच्छी है। अगर हम इसको इतना स्ट्रेच करें हिमालय वाले का तो तो ये इतना स्ट्रेचेबल नहीं है। है, लेकिन हालत ऐसी है कि फट जाएगा, ज़्यादा ज़ोर लगाएँगे तो। जबकि इसको हम और ज़्यादा अभी भी स्ट्रेच कर सकते हैं। स्ट्रेचनेस के मुकाबले में भी चीकू काफ़ी अच्छा है। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे बाकी के वीडियो देखने के लिए चैनल पे बेल आइकन और सब्सक्राइब ज़रूर करें बाकी के वीडियो हमारे चैनल पर।